21 साल के नौजवान की बाइक एक्सीडेंट के दौरान गर्दन में चोट लगी, जिसके कारण उनका गर्दन का सबसे ऊपरी भाग, जिसको सी टू मनका या ओडोंटॉइड कहते हैं, वो टूट गया। उसके कारण स्पाइनल कॉर्ड पे प्रेशर आ गया, जिसके कारण मरीज़ के हाथ भी सुन होने लग गए थे और टांगे भी सुन होने लग गई थी और उसकी टांगों पे वज़न आना बंद हो गया था। चोट लगने के बाद जब ये आए तो सीटी स्कैन में जब Odontoid Fracture देखा गया तो इसमें एक स्पेशल तकनीक से दूरबीन के ज़रिए एक स्क्रू डाला गया, जिससे ये हड्डी को फिक्स कर दिया गया। उस सेटअप करने के लिए दो हमें एक्सरे की मशीन लगानी पड़ती हैं, जो एक साथ यूज़ हो तभी ये पॉसिबल हो पाता है। तो ये टेक्निकली बड़ी ही चैलेंजिंग सर्जरी होती है। इसकी कैलकुलेशन हमें पहले ही सीटी स्कैन पे करनी पड़ती है कि क्या हम ये प्रोसीजर कर भी सकते हैं। तो कैलकुलेशन के हिसाब से आया कि हम ये प्रोसीजर कर सकते हैं। हमने ये एक स्क्रू डाला जिससे पाँच महीने में उसकी हड्डी बिल्कुल अच्छे से जुड़ गई। पहले ये सहारे से चलना शुरू हुए और धीरे धीरे पाँच महीने पे इन्होंने इंडिपेंडेंटली बिना किसी सपोर्ट से चलना शुरू कर दिया और हाथों में भी इनके जान पूरी नॉर्मल के जैसे वापस आ गई थी।